नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, ये वाला वीडियो मैं specially H P L T TET, L T commission और PGT commission के उन स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ जो हमारी लाइव क्लासेस तक किसी कारणवश नहीं जुड़ पाते हैं। और इसमें हमने कोशिश की है कि कुछ एक प्रश्न आपको डेली अपलोड कर दिए जाएं, जिससे उन एस्पायरेंट्स की तैयारियां भी अच्छी हो जाएं जो कहीं ना कहीं लाइव क्लास जो है अफोर्ड कहीं से नहीं कर पाते हैं। तो आप सब लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और इन प्रश्नों को भी थोड़ा सा एनालाइज करें जो इस वीडियो में हमने डिस्कस किए हुए हैं। हालांकि आज जो है वो प्रश्नों की संख्या इसमें कम हो सकती है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ सुझाव के लिए रखी गई है वीडियो कि आप जो है क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, क्या ये प्रश्न ठीक हैं, क्या इसी तरीके के प्रश्न जो आपको एग्जाम में दिखते हैं, खासकर H P L T TET, L T commission और जो दूसरे प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, चाहे आपका PGT का ही एग्ज़ाम क्यों ना हो, वहाँ पर भी हम देखते हैं कि इस तरीके के ही प्रश्न रहते हैं। तो अगर आपको लगता है कि ये सीरीज़ यूं ही कंटिन्यू होनी चाहिए और इसमें कुछ अगर सुझाव आपको लगता है कि इसमें आपको ऐसा लगता है कि किसी प्रश्न का डाउट आप अच्छे से क्लियर नहीं हो पाया है, या फिर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम एक क्वेश्चन को दिया जाना चाहिए, या जितना टाइम मैं इन इस वीडियो में दे रहा हूँ उतना ही देना चाहिए, तो वो सारी चीज़ें आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और मैं उम्मीद करूंगा कि आप सारे लोग जो है इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेंगे और जो जो भी आपके सुझाव हैं उन सब सुझावों को मैं कोशिश करूंगा कि उसके बाद जो है अपने नेक्स्ट जो हमारे वीडियोस इसके अंतर्गत जो रहेंगी, जो लगातार इसमें ये एग्ज़ाम तक एग्ज़ाम तक या मतलब जो H P L T TET का एग्ज़ाम है पहले वहाँ तक रहेंगी और उसके बाद भी हम इसको कंटिन्यू करने की कोशिश करेंगे कि आपको एक या दो दिन बाद जो है ये लगातार इस तरीके की जो क्वेश्चन सीरीज़ है वो चलती रहेगी। और इसके साथ ही साथ दूसरा हमारा कॉलेज कैडर वाला जो असिस्टेंट प्रोफेसर का कोर्स भी चल रहा है, उसमें भी आपको बहुत सारी वीडियोस एंड जो आपके क्वेश्चंस हैं वो मिल जाएंगे। तो अगर आप वहाँ से भी अपनी तैयारियाँ करना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए एक बेहतर प्लेटफॉर्म हो सकता है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को और साथ ही साथ देखते हैं कि किस तरीके के इसमें प्रश्न रखे गए हैं और क्या ये लेवल सही है प्रश्नों का, या फिर इसको थोड़ा सा बढ़ाया जाना चाहिए या फिर कम करना चाहिए, ये सारी चीज़ें आप मुझे बता सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। हमारा आज का पहला प्रश्न है, विश्व की समस्त भाषाओं को कितने भूखंडों में बांटा गया है? विकल्प हैं दो, तीन, चार या फिर पाँच। हम देखते हैं कि हमारी विश्व की जो भाषाएं रही हैं, देखिए उनको हमने कितने भूखंडों में विभाजित किया है, चार जो भूखंड हैं। अब ये चार भूखंड कौन कौन से देखिए यहाँ पर दिए हैं। सबसे पहले है यूरेशिया, जो यूरोप और एशिया को मिलाकर बनता है और इसमें हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा हमारे भाषा परिवार आते हैं, लगभग दस भाषा परिवार। दूसरे नंबर पर प्रशांत महासागरीय भूखंड है, इसके अंतर्गत चार भाषा परिवार होते हैं। और तीन तीसरे नंबर पर अफ्रीका भूखंड है, इसके अंतर्गत तीन भाषा परिवार हैं। और चौथा आपका अमेरिकी भूखंड, जिसके अंतर्गत क्या होगा, एक भाषा परिवार आता है। और इस तरीके से इन चार भूखंडों के अंतर्गत हमारे अट्ठारह भाषा परिवार रहते हैं। अगर हम बात करें हिंदी की, तो हिंदी हमारी किस परिवार की है?
वो हमारा जो यूरेशिया भूखंड के अंतर्गत आने वाला भारोपीय परिवार है उसकी भाषा मानी जाती है। तो ये था हमारा पहला प्रश्न। I hope कि आप सब लोगों को ये बहुत ही अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा कि वैश्विक जो भाषाएं रही हैं उनको हम कितने भौगोलिक क्षेत्रों के अंतर्गत विभाजित करते हैं और सबसे बड़ा जो भौगोलिक क्षेत्र माना जाता है वो कौन सा है, ये यूरोप और एशिया भूक्षेत्र माना जाता है। और दूसरी चीज़ आपको ये याद रखना है कि यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा भाषा परिवार भी इसी भूखंड के अंतर्गत जो है वो माने जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें देखिए अमेरिकी भूखंड की, तो अमेरिकी भूखंड से आपको यहाँ पर याद रख लेना है कि ये केवल एक ही इसमें क्या आता है, हमारा अमेरिकी परिवार आता है। ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर रहता है। तो ये था आपका आज का पहला प्रश्न। आइए अब देखते हैं हम आज का जो दूसरा प्रश्न है उसको कैसे रखा गया है। और अगर आपको ये हमारा प्रयास अच्छा लगता है तो वीडियो को like, share and subscribe channel को नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं। यहाँ पर लिखा है हिंदी किस भाषा परिवार में मानी गई है, तो इस प्रश्न का उत्तर मैंने आपको पहले ही प्रश्न में बता दिया था। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा देखिए भारोपीय परिवार। आज का अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर लिखा गया है हिंदी के विकास में सबसे प्राचीन रूप कौन सा है। जैसे हम देखते हैं संस्कृत है, पुरानी हिंदी है, पाली है, प्राचीन संस्कृत है। तो बहुत सारे लोग जल्दबाजी में इसको संस्कृत कर देते हैं देखना, तो संस्कृत नहीं होगा, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा प्राचीन संस्कृत। इसे हम वैदिक संस्कृत के नाम से भी जानते हैं। जो संस्कृत रही वो सिर्फ लौकिक संस्कृत थी, जो इसके बाद की दूसरी अवस्था मानी जाती है, तो उसको आपने याद रख लेना है। तो प्राचीन संस्कृत ही हमारी हिंदी की क्या रही, प्रारंभिक अवस्था रही। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, प्राकृत प्रकाश किसकी रचना है। तो ये जो प्राकृत प्रकाश रचना थी देखिए यहाँ पर हम देखते हैं कि जो प्राकृत की अंतर्गत आने वाली पहली रचना मानी जाती है वररुचि की। इनका जो समय था वो था सातवीं शती में वररुचि। ध्यान रख लेना है, जो हेमचंद्र थे उन्होंने लिखी थी प्राकृत जो व्याकरण थी, लेकिन प्रकाश जो है वररुचि ने लिखा और हेमचंद्र को ही प्राकृत का पाणिनि भी कहा जाता है। तो ये था प्रश्न नंबर चार। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है देखिए ये है आपका वेद त्रयी में शामिल नहीं है। तो हमारे जो चारों वेद हैं उनमें से त्रयी जो तीन प्रमुख हैं वो कौन-कौन से हैं, ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और एग्जाम में इसको पूछा जाता रहता है। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अथर्ववेद। ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है देखना। यहाँ पर हम देखेंगे कि इन वेदों में अथर्ववेद में ईश्वर जो आपका क्या चीज़ रहती है, जादू टोने यहाँ पर रहते हैं, ठीक है। सामवेद में संगीत है और बाकियों में क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, भारत का सबसे प्राचीनतम ग्रंथ किसे कहा जाता है। तो भारत का सबसे प्राचीनतम जो ग्रंथ माना जाता है देखिए इनमें से जो आपका यहाँ पर सही विकल्प है वो है आपका विकल्प नंबर एक ऋग्वेद। तो ऋग्वेद को ही हम भारतवर्ष में क्या मानते हैं, सबसे प्राचीनतम ग्रंथ मान जा मानते हैं। और इसकी जो रचना किसने की, माना जाता है कि स्वयं ये ब्रह्मा ने ही इसकी रचना की थी। तो ऋग्वेद में है ईश्वर वंदना और सामवेद में मैंने आपको संगीत बता दिया, अथर्ववेद में जादू टोना हो गया। यजुर्वेद में क्या है, यजुर्वेद में आता है आपका जो इंपॉर्टेंट है देखना, जो आपके धार्मिक कर्म कांड।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जातक कथाएं किस पिटक ग्रंथ में मिलती हैं? तो देखिए जातक कथाएं पहली चीज तो आपको याद रख लेना है, जो आपका बुद्ध रहे हैं उनके पूर्व जन्मों की कथाएं हैं और ये सुत पिटक के अंतर्गत आती हैं। इसके अंतर्गत पांच निकाय हैं, उनमें से एक महत्वपूर्ण निकाय आता है आपका खुद्दक निकाय। उसी खुद्दक निकाय के अंतर्गत आती है जातक कथाएं और इनकी संख्या मानी जाती है लगभग साढ़े पाँच सौ के करीब। ठीक है, तो ये भी आपको याद रख लेना है, पाली भाषा से संबंधित इसका संबंध रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रशासन, विज्ञापन, सामाजिक विज्ञान इत्यादि क्षेत्रों में वाच्य का कौन सा प्रकार प्रयुक्त होता है? तो देखिए इन सब चीज़ों में जो वाच्य का प्रकार होता है वो होता है कर्म वाच्य। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, व्याकरण से रिलेटेड प्रश्न भी आपको H P L T TET में रहते हैं। तो ये वाला वीडियो ना सिर्फ टेट वालों के लिए बल्कि अगर lt COMMISSION और PGT COMMISSION वाले भी इस पेपर को देख रहे हैं तो उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा उपयोगी है। और दूसरी जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उनके उनमें भी हम देखते हैं कि हिंदी के बहुत सारे प्रश्न जो है वो रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पुरानी हिंदी किसे कहा जाता है? अब देखिए पुरानी हिंदी नाम किसने दिया था? ये दिया था चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, लेकिन इसको उसने किसे कहा था कि वो पुरानी हिंदी है? तो ये आता आपका परवर्ती अपभ्रंश, जिसे हम उत्तर अपभ्रंश के नाम से भी जानते हैं, और पुरानी हिंदी नामकरण चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने ही कहा था। ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी है। और दूसरा है इसके अलावा राहुल सांकृत्यायन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, वो भी इसे पुरानी हिंदी मानते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, देखिए अगला जो आज का दसवां प्रश्न है ये है कौन सा युग्म असंगत है? तो आपको बताना है कि असंगत युग्म कौन सा है। अपभ्रंश का व्यास स्वयंभू, अपभ्रंश का भवभूति पुष्य कवि, अपभ्रंश का पाणिनि पिशेल, सरस्वती धनपाल। तो इसका जो सही आंसर है देखिए ये है अपभ्रंश का भवभूति पुष्य कवि। ये हिंदी के भवभूति थे ना कि अपभ्रंश के। तो ये प्रश्न आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है। और पुष्य कवि को शिव सिंह सेंगर ने माना है कि ये हिंदी के पहले कवि रहे हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना। और इनकी प्रसिद्ध रचना है तिरसठी महापुरुष गुणालंकार, उसको भी आपने याद रख लेना है। आज का अगला प्रश्न है 900 से लेकर के 1100 ईस्वी तक का समय किसका माना जाता है? तो यहाँ पर है आपके पास देखिए प्राकृत अवहट्ट पाली अपभ्रंश। तो यहाँ पर ये जो समय था ये था अवहट्ट का समय, और अवहट्ट को हम कहते हैं कि इसका साहित्य में प्रयोग कब तक होता रहा? चौदहवीं शती तक इसका प्रयोग होता रहा। और सुनीति कुमार चटर्जी ने इसे क्या कहा? अपभ्रंश और पुरानी हिंदी के बीच की कड़ी ये मानते हैं जो सुनीति कुमार चटर्जी रहे। तो ये प्रश्न भी आई होप कि आपका सही से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, शुद्ध शब्द जो है आपको बताना है। तो आप देखेंगे कि कुछ एक व्याकरण भी है, कुछ एक आपका इसमें लिटरेचर के प्रश्न भी रखे गए हैं और ये सीरीज यूं ही चलती रहेगी। तो यहाँ पर देखिए जो निरीक्षण शब्द था वो यहाँ पर क्या था, बिल्कुल सही था, जबकि त्योहार में एक ही मात्रा लगती है। और जो आपका दूसरे इसमें शब्द थे उनको भी आप एक बार देख लें कि उनको कैसे लिखा जाता है, हालांकि वो बहुत ज़्यादा मुश्किल शब्द नहीं थे। ठीक है, नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए औलाद, खबर, कुर्सी, शराब, यतीम व हौसला किस भाषा के शब्द हैं? तो ऐसे शब्द आप देखते हैं जरूर पूछे जाते हैं एलटी टेट और पीजीटी यूजीटी जो PGT और जो आपका lt COMMISSION है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो शब्द हैं ये है अरबी के। मैक्सिमम टाइम आपको याद रख लेना है अरबी, फारसी और जो आपके तुर्की, ये तीन ऐसी भाषाएं हैं जिनके शब्द अक्सर हिंदी में पूछे जाते रहते हैं, तो वही आपको याद भी रख लेने हैं। अगला प्रश्न है आज का, देखिए कि कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी में नहीं आती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, बोलियों से रिलेटेड प्रश्न भी आता है कि हमारी जो सत्रह बोलियां का मिशन हमारा हिंदी माना जाता है, वहाँ से प्रश्न आपको जरूर पूछा जाता है। तो यहाँ पर रखा गया है कि ऐसी कौन सी बोली है जो पश्चिमी हिंदी में नहीं आती है। पहली चीज़ तो याद रख लेना, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कितनी बोलियाँ आती है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो बघेली है, बघेली आती है हमारी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत, ना कि पश्चिमी हिंदी में। तो पूर्वी हिंदी में आती है अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। आज का हमारा आखिरी प्रश्न है इस सीरीज का कि कौन सा उत्क्षिप्त व्यंजन है। यहाँ पर स्वर और व्यंजन मतलब वर्णों की पहचान करना भी हमें आना चाहिए, उससे रिलेटेड ये प्रश्न रखा गया है। तो यहाँ पर देखिए उत्क्षिप्त व्यंजन है यहाँ पर विकल्प नंबर दो ढ़, जिसके नीचे हमारा नुक्ता या ये जो बिंदी लगी होती है इसको हम नुक्ता कहते हैं। इसके अलावा जो ज है वो है आपका स्पर्श व्यंजन, अगर जो क्ष होगा तो वो संयुक्त व्यंजन हो जाएगा। इस तरीके से आपको ये ध्यान रख लेना था। तो अगर आपको ये हमारा प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और अगर आप चाहते हैं कि ये सीरीज़ यूं ही कंटिन्यू रहे और इसमें प्रश्नों की संख्या को बढ़ाया जाए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। आज ये इसीलिए ही वीडियो।